स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल में। देखिए आज के इस वीडियो में देखेंगे Class 9 बोर्ड परीक्षा 2022 Social Science का मोस्ट VVI Subjective प्रश्न जो आपका डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलने वाला है, इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए इस चैनल पर Class 9 के लिए बहुत महत्वपूर्ण तैयारी हो रही है और इससे पहले है जो साइंस का जो मोस्ट सब्जेक्टिव प्रश्न का जो वीडियो है अपलोड हो चुका है ना, देखें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर देख लीजिएगा। और इस वीडियो को पूरी अच्छी तरह से देख लीजिएगा और अरे हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखते हो तो आपका यहाँ से एक भी प्रश्न जो है एग्जाम में छूटने वाला नहीं है, गारंटी के साथ। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि इस वीडियो का हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिएगा क्योंकि इस प्रश्न, इस वीडियो का हर एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। देखिए सबसे पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहूँगा, जो आपका एग्ज़ाम जो है जून में लिया जाएगा, जून में लिया जाएगा क्लास 8, 9 और 11 का एग्ज़ाम 16 जून से स्टार्ट हो जाएगा। और जो आपका 6 से 15 के बीच, 15 जून तक के बीच जो आपका क्लास 1 से 7 तक का एग्ज़ाम हो जाएगा। उसके बाद क्लास 8, 9 और 11 का एग्ज़ाम 16 जून से स्टार्ट हो जाएगा। तो आपका एग्ज़ाम में अभी एक महीना का समय दिया गया है। तो देखिए जितना भी सिलेबस जो आपका Term 2 में पढ़ना है, सभी जो आपका सब्जेक्ट का हर एक चैप्टर में जितना भी चैप्टर आपका जो Term 2 में पढ़ना है, हर एक चैप्टर को यहाँ पर मोस्ट VVI Subjective प्रश्नों का वीडियो अपलोड हो जाएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। देखिए एक बच्चा का कमेंट था कि सर इस बार जो है सब्जेक्टिव का एग्जाम होगा ना कि ऑब्जेक्टिव का। तो देखिए मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जो आपका एग्ज़ाम जो है ऑब्जेक्टिव भी लिया जाएगा और वेरी शॉर्ट यानी लघु, अति लघु और शॉर्ट यानी लघु और लॉन्ग, यानी चार प्रकार का आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। सब्जेक्टिव प्रश्न में जो आपका चार प्रकार का जो है लिया जाएगा। तो आपका ऑब्जेक्टिव, अति लघु, शॉर्ट यानी लॉन्ग, जो आपका चार प्रकार का मिलेगा सब्जेक्टिव में प्रश्न। तो चार प्रकार का जो आपका एग्जाम है लिया जाएगा सब्जेक्टिव में चार प्रकार का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जो आपका पहला प्रश्न है Social Science का कि देखिए जो आपका ऑब्जेक्टिव है इसी में आपका जो है जो आपका वेरी शॉर्ट यहाँ से भी आपका हो जाएगा यानी अति लघु। इसलिए जितना भी ऑब्जेक्टिव है इसमें देखिए 20 ऑब्जेक्टिव कराया जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 ऑब्जेक्टिव को आप देख लीजिएगा क्योंकि आपका यहाँ से अति लघु भी बन सकता है क्योंकि आपका एग्जाम में पूछेगा। तो देखिए आपका पहला प्रश्न था कि निम्न में से कौन प्रथम विश्व युद्ध के दौरान मित्र शक्तियों के खेमे में शामिल नहीं था। तो खेमे में कौन शामिल नहीं था? जर्मनी नहीं शामिल था। तो यहाँ देखिए पूछेगा कि जर्मनी जो है विश्व युद्ध में नहीं शामिल था तो मित्र की शक्तियों में जो है शामिल नहीं था। यहाँ से आपका वेरी शॉर्ट पूछेगा। उसके बाद देखिए जो आपका 2 नंबर का प्रश्न पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय सैनिक अदालत की स्थापना क्यों की गई थी। फिर से बोल रहा हूँ कि इस वीडियो का हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिएगा और ऑब्जेक्टिव को तो एक भी नहीं छोड़िएगा क्योंकि आपका यहाँ से वेरी शॉर्ट का जो क्वेश्चन बन जाएगा।
देखिए इसका आपका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए नाज़ी युद्धबंदियों पर मुकदमा चलाने के लिए जो आपका अंतर्राष्ट्रीय सैनिक अदालत की स्थापना की गई। तो यहीं से पूछा कि अंतर्राष्ट्रीय सैनिक अदालत की स्थापना क्यों की गई थी, तो आपका सीधा उत्तर क्या होगा वेरी शॉर्ट में कि नासिक नास्ती युद्धबंदियों पर मुकदमा चलाने के लिए। उसी प्रकार आपका जो देखिए तीन नंबर का प्रश्न पूछा है कि निम्न में से कौन सा प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव नहीं था। निम्न में से कौन सा प्रथम विश्व युद्ध का प्रभाव नहीं था? तो यूरोपीय समाज और राजनीतिक व्यवस्था में सिपाहियों का आम नागरिक के मुकाबला ज़्यादा सम्मान, आक्रमण, युद्ध प्रचार, राष्ट्रीय सम्मान की भावना, यानी तीनों ऑप्शन जो आपका सही है तो आपका डी ऑप्शन सही जगह उपयोग सभी। उसके बाद देखिए आपका चार नंबर का प्रश्न पूछा है कि नवंबर के अपराधी कौन थे? नवंबर के अपराधी कौन थे? तो हो जाएगा वाइमर गणराज्य के समर्थक। देखिए इसमें क्वेश्चन उलट कर भी पूछ सकता है कि वाइमर गणराज्य के समर्थक जो है किसका अपराधी था? तो नवंबर के अपराधी था। आपका ऑप्शन मतलब उत्तर हो जाएगा वेरी शॉर्ट एक शब्द में। उसके बाद आपका पाँच नंबर का प्रश्न पूछा है कि निम्न किस किस घटना से राजनीतिक रेडिकलवादी विचारों को बल मिला? तो हो जाएगा 1923 के आर्थिक संकट से, यानी बी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। देखिए इससे पहले साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका सब्जेक्टिव प्रश्न का वीडियो अपलोड हो चुका है, देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। और जो है चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि Class 9 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण तैयारी होने वाली, एक महीना में पूरा गर्दा मच जाएगा इस चैनल पर। आगे देखिए उसके बाद छः नंबर का प्रश्न पूछा है कि जर्मनी में स्पार्टकिस्ट लीग की मुख्य मांग क्या थी? तो मुख्य मांग उसका था कि जर्मनी में सोवियत ढंग की सरकार बनाना, यही जो उसका जो मुख्य मांग था। ठीक है, आगे देखिए जो आपका सात नंबर का प्रश्न है कि फ्री कोर क्या था? फ्री कोर जो आपका है पुराने सैनिक का एक संगठन फ्री कोर था। तो क्या पूछा कि पुराने सैनिक का संगठन क्या था? तो फ्री कोर था। इसे आपका हो जाएगा वेरी शॉर्ट। तो हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से देखिएगा। आगे देखिए आठ नंबर का प्रश्न पूछा है कि जर्मनी को संकट से निकालने के लिए डॉब्स योजना किसने बनाई? तो किसने बनाई? अमेरिका ने बनाई। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। जर्मनी को संकट से निकालने के लिए डॉब्स योजना किसने बनाई? वेरी शॉर्ट, सीधा उत्तर आपका अमेरिका, कोई दिक्कत नहीं है, मार दीजिएगा। आगे देखिए नौ नंबर का प्रश्न है कि किस घटना से राजनीतिक रेडिकलवादी को बल मिला, विचारों को बल मिला? अभी मैंने बताया 1923 का आर्थिक संकट से, यानी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार ये रिपीट हो रहा है। आगे देखिए उसका बाद दस नंबर का प्रश्न पूछा है कि वाइमर संविधान के दोष को नाम लिखिए जिसने इसे क्षण भंगुर बना दिया था। तो दोष को नाम लिखिए।
तो इसका आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए समा समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली आपका हो जाएगा। आगे देखिए उसके बाद ग्यारह नंबर का प्रश्न है कि वाइमर संविधान में समानुपातिक प्रतिनिधि प्रणाली में क्या खामी थी? तो हो जाएगा कि एकल पार्टी बहुमत में नहीं आ सकती थी, यही जो आपका खामी था, खामी थी। आगे देखिए उसके बाद बारह नंबर का प्रश्न पूछा है कि अति मुद्रा स्फीति क्या है? तो क्या है? तो मुद्रा का मूल्य तेजी से गिरना, मुद्रा का जो है मूल्य जो है तेजी से गिरना हो जाएगा। आगे देखिए उसका बाद तेरह नंबर का प्रश्न पूछा है कि नाज़ी जर्मनी में कौन सा नस्ल जो है सबसे बेहतर आंकी जाती है? तो किसको सबसे ज़्यादा आंकी जाती है? तो नॉर्डिक आई को जो है सबसे ज़्यादा आंकी जाती है। समझ गए कि वेरी शॉर्ट कैसे पूछेगा, तो हर एक प्रश्न को पूरी अच्छी तरह से देखिए, वेरी शॉर्ट यहाँ से ही पूछेगा ऑब्जेक्टिव से। आगे देखिए चौदह नंबर का प्रश्न पूछा है कि मध्यकाल में यहूदियों के लिए निम्न में से कौन सा कथन अस, मतलब सत्य है, सही है, कौन सा कथन जो है सत्य है? तो देखिए इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो देखिए ए ऑप्शन है कि उन्हें ज़मीन खरीदने के लिए अधिकार से वंचित कर दिया गया, ईसाइयों लोग उन पर हमले करते थे, वे मुख्य रूप से व्यापार और पैसे को लेन देन करते थे। यानी तीनों ऑप्शन आपका सही है, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयोग सभी। आगे देखिए पंद्रह नंबर का प्रश्न पूछा है कि हिटलर ने जर्मन युवाओं के लिए खेल कूद की सिफारिश क्यों की थी? तो ये इसका हो जाएगा यह युवाओं में हिस्सा और आक्रामकता की भावना पैदा करते थे, आक्रामकता की भावना जो है पैदा करते, यानी सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा आक्रमण के लिए। आगे देखिए जो आपका सोलह नंबर का प्रश्न पूछा है कि युंग फोक क्या था? युंग जो है फोक क्या था? तो वो था एक नाज़ी युवा संगठन, एक नाज़ी युवा संगठन क्या था? तो युंग फोक था, वेरी शॉर्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर का प्रश्न पूछा है कि हिटलर को चांसलर बनाने का न्योता किसने दिया था? हिटलर को चांसलर बनाने का न्योता किसने दिया था? तो हो जाएगा हिंडनबर्ग ने हो जाएगा। तो इसी तरह आपका वेरी शॉर्ट यहाँ से भी पूछेगा। आगे देखिए अठारह नंबर का प्रश्न पूछा कि अग्रणी अध्यादेश कब जारी किया गया था? तो कब किया गया था? उन्नीस सौ तैंतीस में किया गया था, यानी सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। आगे देखिए उनतीस नंबर उन्नीस नंबर का प्रश्न है कि जर्मनी में किस अधिनियम में अधिनियम ने तानाशाही स्थापित कर दी? किस अधिनियम ने जो है तानाशाही स्थापित कर दी? तो हो जाएगा विशेषाधिकारी अधिनियम जो है तानाशाही को स्थापित कर दी। आगे देखिए जो आपका लास्ट ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, उसका बाद सब्जेक्टिव प्रश्न को हम लोग देखेंगे। देखिए यहूदियों के प्रति घृणा फैलाने के लिए नाज़ियों ने कौन सी फिल्म बनवाई थी?
कौन सा फिल्म के कारण जो है उसे घृणा फैलाने में बहुत अच्छा जो है मौका मिला? तो हो जाएगा द इटर्नल जो है जियो अच्छे यहूदी, आपका सी ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा। वेरी शॉर्ट पूछेगा। आगे देखिए अब आ गया जो आपका महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर, मतलब जो आपका महत्वपूर्ण जो प्रश्न है यहाँ से आपका चालू हो गया। तो आपका तीन चैप्टर था कि नासीवाद और हिटलर का जो है उदय, यानी जो आपका हो जाएगा। आगे देखिए जो आपका प्रश्न है इसमें पूछा है कि हिटलर के विचार किन दार्शनिकों के विचारों पर आधारित था। वेरी शॉर्ट है क्योंकि आपका एक लाइन में आंसर है, तो चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर हो जाएगा आपका सही उत्तर। आगे देखिए प्रश्न क्या पूछा है कि 30 जनवरी 1933 को जर्मनी के किस राष्ट्रपति राष्ट्रपति ने हिटलर को चांसलर का पद भार संभालने का न्योता दिया? अभी मैंने बताया कि राष्ट्रपति हिंडलर हिंडनबर्ग ने, वहाँ खाली सिर्फ लिखा था हिंडनबर्ग ने, यानी राष्ट्रपति जोड़ दिया तो राष्ट्रपति आगे लग जाएगा। आगे देखिए जो आपका प्रश्न पूछा कि नाज़ी शासन में कुल कितने किस्म के लोगों को अपने दमन का निरा निशाना बनाया? बावन किस्म के लोगों को, यानी बहुत अच्छा बहुत बहुत अच्छा जो क्वेश्चन पूछा है, बावन किस्म के लोगों को जो है बनाया था निशाना। उसके बाद देखिए जो आपका आगे का प्रश्न पूछा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में हिटलर ने सबसे बड़ी भूल क्या की? क्या की जो भूल उसका जो है द्वितीय विश्व युद्ध में हिटलर ने, तो सोवियत संघ पर हमला करना हिटलर का ही जो है ऐतिहासिक बेवकूफ़ी मानी जाती है। ये आपका शॉर्ट में आ जाएगा, यानी दो नंबर ये क्वेश्चन में आपको आएगा। तो आगे देखिए आपका नेक्स्ट प्रश्न पूछा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी का साथ किन किन देशों ने दिया, इन्हें क्या कहा जाता है? जो आपका द्वितीय जो विश्व युद्ध में जर्मनी का साथ दिया उसको क्या कहा जाता है, कौन कौन देश ने? तो जर्मनी, इटली और जापान, और इन्हें जो है धुरी राष्ट्र कहा जाता है, जो द्वितीय विश्व युद्ध में जो है साथ दिया था जर्मनी का। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। आगे देखिए जो आपका है नेक्स्ट प्रश्न पूछा है कि किन देशों को मित्र राष्ट्र कहा जाता था? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये सब एग्जाम में जरूर पूछेगा। देखिए उत्तर है फ्रांस, इंग्लैंड और रूस को मित्र राष्ट्र कहा जाता था। ये सब आपका जो एक नंबर क्वेश्चन में पूछेगा, सीधा आंसर आप दे दीजिएगा। आगे देखिए जो आपका हिटलर ने आर्थिक संकट से निकालने के लिए, आर्थिक संकट से निकलने के लिए जो है कौन सा विकल्प चुना, कौन सा विकल्प चुना? तो हिटलर ने आर्थिक संकट से निकालने के लिए युद्ध का विकल्प चुना, युद्ध ही उसका जो है आर्थिक संकट से। उसके बाद देखिए आगे एक प्रश्न पूछा है कि प्रश्न कि घेटो या ददवा किसे कहा जाता था? तो यहूदियों बाकी समाज से अलग अलग बस्तियों में रहते थे जिन्हें गेटो या ददबा कहा जाता था। दो नंबर का क्वेश्चन में ऐसा पूछेगा। आगे देखिए, उसके बाद पूछा है कि नवंबर का अपराधी कहकर किसे बुलाया जाता था। अभी मैंने ऑब्जेक्टिव में इसको बताया एक नंबर क्वेश्चन में, तो ये आपका सब्जेक्ट सब्जेक्टिव में भी एक नंबर में ही आएगा। ऑब्जेक्टिव भी आपका एक नंबर का रहेगा और सब्जेक्टिव भी आपका एक ही नंबर का रहेगा। तो उत्तर हो जाएगा वाइमर गणराज्य के समर्थकों को नवंबर का अपराधी कहकर बुलाया जाता था, सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, उसके बाद है कि नास्तिकवाद क्या था। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शॉर्ट में आ जाएगा, यानी दो नंबर ये क्वेश्चन में ये पूछ सकता है कि यह एक संपूर्ण व्यवस्था और विचारों की पूरी संरचना का नाम है जिसका जनक हिटलर को माना जाता है। जर्मन समाज साम्राज्य में यह एक विचारधारा की तरह फैल गई थी जो खास तरह के मूल मान्यताओं के एक खास तरह के व्यवहार से संबंधित था, हो जाएगा। आगे देखिए, आपका नेक्स्ट प्रश्न पूछा है कि नास्तियों का विश्व दृष्टिकोण क्या था। तो उत्तर आपका है कि देखिए एक नंबर में कि सभी समाजों का जर्मन समाज में बराबरी का हक नहीं था, वे नस्ल आधार पर या तो बेहतर थे या कमतर थे। उनका मानना था कि जर्मन आय सबसे उच्च कोटि की नस्ल है और इसे ही जीने का हक है, बाकी किसी को भी जीने का हक नहीं है, अतः इन्हें मौत के घाट उतार दिया जाए। दो नंबर का पॉइंट है उनकी दूसरे दृष्टिकोण जीवन परिधि की। देखिए दो बार रिपीट हो गया, कोई वाला बात कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। भू राजनीतिक अवधारणा से संबंधित था। उनका मानना था कि अपने लोगों को बसाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इलाकों पर कब्जा करना जरूरी है। उनका मानना था कि युद्धों से जर्मन राष्ट्र के लिए संसाधन, धन और वे बेहिसाब शक्ति इकट्ठा कर इकट्ठा किया जा सकता है। देखिए आप इस शॉर्ट में ही आएगा, यानी दो नंबर के क्वेश्चन में पूछेगा, लेकिन आपको जो है इतना लिखना ज़रूरी नहीं है। आपको जो है क्वेश्चन पेपर पर जो है कि देखिए डैश दिया जाएगा, मतलब तीन लाइन दिया जाएगा, तो आपको तीन लाइन में ही इसको लिखना है। तो आप इसको जितना भी शॉर्ट बना सकते हैं, आपको समझ कर लिखना है, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। अब आज देखिए आगे का प्रश्न पूछा है कि हिटलर का उदय कब और कैसे हुआ। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा। और जो जितना भी क्वेश्चन बताए स्क्रीनशॉट मार कर कॉपी पर जो है नोट कर लीजिएगा और उसके बाद याद जो आपको ज़रूरी से ज़रूरी करना है। तो उत्तर हो जाएगा हिटलर ने उन्नीस सौ उन्नीस में वर्कर्स पार्टी की सदस्यता ली और धीरे धीरे उसने इस संगठन संगठन पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। फिर से फिर उसे सोशलिस्ट पार्टी का नया नाम दे दिया नया नाम दे दिया। सही पार्टी बाद में नाज़ी पार्टी के बाद नाज़ी पार्टी के नाम से जो है जाना गया। महामंदी के दौरान जब जर्मन अर्थव्यवस्था जर्जर हो चुकी थी, काम धंधे बंद हो रहे थे, और मजदूर जो है बेरोजगार हो रहे थे, जनता लाचारी और भुखमरी में जी रही थी और नासियों ने जो है प्रोपेगेंडा के द्वारा एक बेहतर भविष्य की उम्मीदें दिखाकर अपना नासिक को जो है आंदोलन चमका लिया और इस इसी के बाद जो है चुनावी में बत्तीस फीसदी वोट से जो है हिटलर जर्मनी का चांसलर बना। तो ये आपका हो जाएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन का उत्तर। उसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट नंबर का प्रश्न पूछा है कि हिटलर की राजनीतिक शैली कैसी थी और अथवा यानी और में पूछा यानी दोनों में से एक को आपको देना है, अथवा हिटलर की राजनीतिक शैली का वर्णन कीजिए। तो देखते हैं उत्तर को क्या बता है। देखिए उत्तर है कि हिटलर की राजनीतिक शैली में निम्नलिखित बातें शामिल थी। वह लोगों को गोल बंद करके करने के लिए आंडवार और प्रदर्शन के लिए करने में विश्वास रखता था। उसका बाद है कि दो नंबर का पॉइंट, वह लोगों का भारी समर्थन दर्शनों और लोगों में परस्पर एकता की भावना पैदा करने के लिए बड़े बड़े रैलियों और सभाएं करता था। स्व स्वस्तिक छपे लाल झंडे नासिक सैल्यूट का प्रयोग किया करता था और भाषण खास अंदाज में दिया करता था। भाषणों के बाद जो है तालियां भी खास अंदाजों ने नासिक लोगों को बजाय करते थे। उसके बाद आपका जो है चौथा पॉइंट है कि उसके बाद देखिए आपका चार नंबर का पॉइंट है कि चूंकि उस समय जर्मनी भीषण आर्थिक और राजनीतिक संकट से गुजर रहा था, इसलिए वह खुद को जो है महिषा और रक्षक के रूप में पेश कर रहा था और जैसे जनता को इस तबाही उबारने के लिए ही अवतार लिया हो। देखिए आपका नेक्स्ट नंबर का प्रश्न पूछा है कि द्वितीय विश्व युद्ध का अंत कैसे हुआ। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है। उत्तर है जब द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका कूद पड़ा तो धुरी राष्ट्र को घुटने टेकने पड़े और इसके साथ ही हिटलर की पराजय हुआ और जापान के हिरोशिमा और ना नगासिका नागासाकी शहर पर अमेरिका के बम गिराने के साथ द्वितीय विश्व युद्ध का अंत हो गया। शॉर्ट आंसर में पूछा, दो नंबर का क्वेश्चन में इसको पूछ सकता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। उसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने एडोल्फ हिटलर को क्या नसीहत दी। उत्तर, महात्मा गांधी ने पत्र के माध्यम से एडोल्फ हिटलर को नसीहत दी, हमें अहिंसा के रूप में एक ऐसी शक्ति प्राप्त जो है हो गई हो गई है जिससे यदि संगठित कर लिया जाए तो वह संसार भर की प्रबलतम हिंसात्मक शक्तियों के गठजोड़ का मुकाबला कर सकती है। उसके बाद देखिए जो आपका है किताब से प्रश्न आ गया। किताब में आपका जो छः प्रश्न दिया गया है, छः प्रश्न को भी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और उससे पहले जितना भी प्रश्न दिखा आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट था सभी को देख लीजिएगा, क्योंकि आपका एग्जाम में पूछा जाएगा। ये आपका जो है क्वेश्चन से जो है किताब से लिया गया है, तो इसको भी हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए आपका पहला प्रश्न था किताब का कि वाइमर गणराज्य के सामने क्या समस्या थी। उत्तर की वाइमर संधि। देखिए आपको एग्जाम में सभी को पॉइंट देकर लिखना है, तो इसके इससे आपको जो है ज़्यादा नंबर मिल सकता है। उत्तर है वर्साय में हुई शांति संधि की वजह से जर्मनी को अपने सारे उपनिवेशित तकरीबन दस प्रतिशत आबादी, तेरह प्रतिशत भूभाग, पचहत्तर प्रतिशत लौह भंडार और छब्बीस पर छब्बीस प्रतिशत कोयला भंडार फ्रांस, पोलैंड, डेनमार्क और लिथुआनिया के हवाले करने पर मित्र राष्ट्र ने उसकी सेना की भंग कर दी। युद्ध युद्ध अपराध बोध अनुच्छेद के तहत युद्ध के कारण हुई सारी तबाही के लिए जर्मनी को जिम्मेदार ठहराया। उस पर छः अरब पौंड का जुर्माना लगाया गया। जो है जर्मन में जो पौंड कहा जाता था पैसा को। खनिज संसाधन वाले राइनलैंड पर भी विश्व के दशक में ज़्यादातर मित्र राष्ट्र का ही कब्जा रहा। आर्थिक संकट हम लोग देखेंगे, युद्ध में डूबे हुए ऋणों के कारण जर्मन राष्ट्र राज्य आर्थिक रूप से अपंग हो गया था, जिसका भुगतान सोने में किया जाता जाना था। इसके बाद सोने के भंडार में कमी आई और जर्मन निशान का मूल्य गिर गया। आवश्यक वस्तुओं की कीमत आसमान जो है छूने लग गई। उसके बाद आगे देखिए राजनीतिक, उसके बाद देखिए आगे की राजनीतिक संकट। राष्ट्रीय सभा द्वारा वाइमर गणराज्य का विकास था सुरक्षा के रास्ते पर लाने के लिए एक नए जनतांत्रिक संविधान का निर्माण किया गया, किंतु यह अपने उद्देश्य में असफल रहा। संविधान में बहुत सारे कमजोरियाँ थी। अनुपातिक प्रतिनिधित्व संबंधित नियमों तथा अनुच्छेद अड़तालीस के कारण एक राजनीतिक संकट पैदा हुआ, जिसने तानाशाही शासन का रास्ता खोल दिया। आगे देखिए उसका बाद दो नंबर का क्वेश्चन जो आपका बुक का है कि इस बारे में चर्च चर्चा में किए गए 1930 तक आते आते जर्मनी में नास्तिवाद को लोकप्रिय क्यों मिलने लगा। तो चर्चा में तो देखिए उत्तर इसका हो जाएगा कि जर्मन जर्मनी में 1930 के बाद से नासीवाद बहुत लोकप्रिय हो गया। क्यों हो गया, पॉइंट हम लोग देखते हैं, पॉइंट आपका बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। माओवादी के दौरान वाइमर गणराज्य ने देश की आर्थिक गिरावट को कम करने के लिए कुछ नहीं किया। इसी समय जब जर्मनी एक भीषण आर्थिक एवं राजनीतिक संकट के गुजारा कर रहा था, तब नाज़ियों ने जो अपने धुआंधार प्रचार के जरिए हिटलर को एक हिस्सा एक रक्षक, एक ऐसे व्यक्ति के रूप में पेश किया जिसने मानो जनता को तबाही से उबारने के लिए ही अवतार लिया है हिटलर को। हिटलर ज़बरदस्त वक्ता था कि उसका जोश और उसके शब्द लोगों को हिलाकर रख देते थे। वह अपने भाषणों में एक शक्तिशाली राष्ट्र की स्थापना, वर्ष संधि में हुई नाइंसाफ़ी के प्रतिरोध और जर्मन समाज को खोई हुई प्रतिष्ठा वापस दिलाने का आश्वासन देता था। उसका जो वादा था कि वह बेरोजगारों को रोजगार और जो है नौजवानों को एक सुरक्षित भविष्य देगा, जिससे उससे आसवान आश्वासन है दिया है कि वह देश का विदेशी प्रभाव से मुक्त कराएगा और तमाम विदेश साजिशों को मुंह तोड़ जवाब देगा। देखिए आप इतना नहीं लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं, इसको समझ लीजिए, उसके बाद ही आप जो एग्जाम में लिखिएगा तो आपको बहुत समय, एक महीना का समय दिया गया, इसलिए पूरा अच्छा तरह से देख लीजिए। उसके बाद देखिए पॉइंट है कि नाजी प्रचार अद्वितीय था, स्वस्तिक छापे, लाल झंडे, नाजी सैल्यूट और भाषणों के बाद जो खास अंदाजों में तालियां की गिरा गड़गड़ाहट से सारी चीज़ों शक्ति प्रदर्शन का हिस्सा था। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आपका तीन नंबर का प्रश्न किताब का है कि नासी सोच के खास पहलू कौन थे। उत्तर है कि नासी विचारधारा की अनूठी विशेषताएं निम्नलिखित थी। पहला पॉइंट है कि देखिए एग्जाम में ऐसे ही लिखिए, पॉइंट देकर आपको लिखना बहुत ज़रूरी है। लोगों के बीच कोई समानता नहीं बल्कि केवल एक प्रजातिक वसन वंशानुक्रम नीली आंखें वाले नार्डिक जर्मन आय वंशानुक्रम में सबसे श्रेष्ठ तथा यहूदी लोगों सबसे हीन। नासी का मानना था कि श्रेष्ठ प्रजाति रहेगी तब हीन प्रजाति को नष्ट हो पड़ेगा। आगे का पॉइंट है कि इनके विचारों का एक दृष्टिकोण भर राजनीतिक विस्तार अर्थात लेबोस्टाउट था। इसके तहत उन्हें बस्तियों के लिए अपने क्षेत्र के विस्तार की इज्जत थी। अगला क्वेश्चन जो आपका है चार नंबर का क्वेश्चन है कि नाज़ियों का पोलैंड यहूदियों के खिलाफ नफरत पैदा करने में इतना असरदार कैसे रहा। उत्तर इसका है कि नासियों को पोलैंड के लिए घृणा पैदा करने में निम्नलिखित कारण कारगर थे कारण कारगर थे। देखिए पॉइंट है नासियों ने बड़ी सावधानी से भाषा और मीडिया का प्रभाव ढंग से उपयोग किया। नासियों द्वारा नस्ली सिद्धांत को सामने रखा गया। यहूदियों निचली नस्ल के थे इसलिए अवांछित थे। देखिए इसको आप स्क्रीनशॉट मारकर जो आपको कॉपी में लिखना है, उसके बाद आपको जो है समझ कर इसको आपको शॉर्ट बनाकर उसके बाद भी आपको कॉपी में लिखना है।
इससे आपको एग्जाम में आसान पड़ेगा। लेकिन नाज़ियों ने मध्यकाल में यहूदियों के निम्न स्थितियों का सफलतापूर्वक शोषण किया, क्योंकि परंपरागत रूप से ईसाई यहूदियों से घृणा करते थे। यहूदियों को यीशु का हत्यारा माना जाता था, उन्हें संस्कारी हत्यारा माना जाता था तथा जमीन खरीदने से प्रतिबंध कर दिया था गया था। उन्हें शोषक महाजन के रूप में देखा जाता था। आगे का क्वेश्चन जो आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन किताब का है कि नाज़ी समाज में औरतों की क्या भूमिका थी, फ्रांसीसी क्रांति के बारे में जानने के लिए अध्याय वन। देखिए फ्रांसीसी क्रांति और नाज़ी शासन में औरतों की भूमिका के बीच क्या फ़र्क है, ये एक पैराग्राफ में बताए। एक पैराग्राफ में आपको बताना है, क्या आपको उत्तर देना है, ऐसा ही पड़ेगा। देखिए उत्तर है आपका कि नाज़ी समाज में महिलाओं ने द्वितीय स्तर की भूमिका अदा की। उन्हें आय संस्कृत संस्कृति का संवाहक माना जाता था या संहिता का उल्लंघन करने वाली महिलाओं को दंडित तथा अपमानित कर जेलों में कैद कर दिया जाता था। दूसरी तरफ जो महिलाएं जो है इन आचार संहिताओं का पालन करती थी उन्हें सम्मानित किया किया था। गैर जर्मन महिलाओं को आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने जाती थी। इसके अलावा उलट फ्रांसीसी क्रांति ने महिलाओं के जीवन में नई गतिविधियों का संचार किया। महिलाओं का में बराबर का साझीदार माना जाता था। वे कई प्रगति गतिविधियां जैसे राजनीतिक क्लबों की सदस्यता पर अखबार, नौकरी आदि में भाग ले सकती थी। महिलाओं ने एक महिलाओं ने अपनी एक संस्था क्रांतिकारी एवं गणतांत्रिक साम्राज्य की स्थापना की। उन्होंने अपने लिए समान समान राजनीतिक अधिकारियों की मांग की, जिसे अंततः तीन सौ वर्ष वर्षा लंबे संघर्ष के बाद प्राप्त हुआ। तीन सौ वर्ष के बाद प्राप्त हुआ, यहाँ गलत दिया वर्ष वर्ष हो गया। उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांसीसी महिलाओं का मत देने का अधिकार प्रदान कर दिया गया उन्नीस सौ छियालीस में फ्रांसीसी में। उसके बाद आपका जो लास्ट प्रश्न है कि नाज़ियों ने जनता पर पूरा नियंत्रण हासिल करने के लिए कौन से कौन कौन से तरीके अपनाए, तो उत्तर हो जाएगा नाज़ी सरकार ने जनता पर संपूर्ण नियंत्रण स्थापित करने के लिए निम्नलिखित कदम उठाया। आगे देखिए जो आपका पॉइंट है कि इसमें सभी को पॉइंट देकर बताया, युवाओं का विचार परिवर्तन उनकी बाल्यावस्था से ही नाज़ी सरकार ने बच्चों के मन मस्तिष्क पर कब्जा कर लिया। जैसे जैसे वे बड़े होते थे उन्हें वैचारिक परीक्षण द्वारा नर्स की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित किया गया। आगे का पॉइंट है कि उसका बाद देखिए स्कूली बच्चों को स्कूली बच्चों को या को होगा स्कूली बच्चों का विचार परिवर्तन। नासी सरकार ने अपनी विचारधारा पर आधारित नए पाठ्यक्रम के अनुरूप पुस्तकों तैयार करवाई, कई युवा चित्रकारिता कार्यक्रम बनाए गए। इन सब के द्वारा उन्हें नम्रता तथा कृतज्ञता पाठ पढ़ाया गया। उन्हें उसने कहा जाता था कि उनसे कहा जाता कि युद्धों से घृणा तथा हिटलर की पूजा करे। अगला नेक्स्ट पॉइंट आपका है कि खेल गतिविधियाँ, उन सभी खेल गतिविधियाँ खासकर बॉक्सिंग को प्रोत्साहित किया गया जो बच्चों में हिंसा तथा आक्रमण मानता की भावना पैदा करे। बॉक्सिंग जो है उस सब बच्चों को सिखाया गया। इसी प्रकार जो आपका है जो है थ्री चैप्टर जो है हिटलर का उदय कैसे हुए आपका जो है समाप्त हो गया। इससे पहले साइंस का वीडियो अपलोड हो चुका, प्राकृतिक संपदा को उसको देख लीजिएगा। और इस वीडियो का हर एक प्रश्न को आप अच्छी तरह से देखें तो आपका यहाँ से एक भी प्रश्न छूटने वाला नहीं है। और जो आपका जितना भी प्रश्न है सभी को आपको कॉपी पे नोट करना है और आप अपने मन से जितना भी समझ सके, जितना भी समझ सके उसको आपको उसमें भी आपको शॉर्ट करके लिखना है ताकि एग्जाम में आपको आसानी हो। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। और आपको सबसे ज़्यादा कौन से सब्जेक्ट में दिक्कत है और कौन से चैप्टर में दिक्कत है उसको बताइएगा। देखिए कमेंट आया था सर एस एस टी में दिक्कत है, तो एस एस टी का जो वीडियो अपलोड हुआ आज और जो है थ्री चैप्टर जो आपका जो है हिस्ट्री का हुआ। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। आपको सबसे ज़्यादा कौन किस में दिक्कत है बता दीजिएगा कमेंट।